Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस video में हम यहाँ पर plazo बनाना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कपड़ा लिया है और ये कपड़ा हमारा दो मीटर है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। तो कपड़े को हमें इस तरह से अच्छे से फोल्ड करके बिछाना है। अब हम यहाँ पर कमर नापेंगे। तो कमर हमारी बत्तीस इंच है, तो बत्तीस को आधा करेंगे तो यहाँ पर आएगा सोलह इंच। फिर हम यहाँ पर सोलह इंच को आधा करेंगे तो यहाँ पर आएगा आठ इंच और यहाँ पर दो इंच का मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, दस इंच पर निशान लगाना है। और यहाँ पर दो इंच का मार्जिन लेंगे इलास्टिक डालने के लिए इस तरह से। तो यहाँ पर सीधी लाइन खींचेंगे और यहाँ से आसन की लंबाई नापेंगे। तो आसन की लंबाई बारह इंच रखेंगे। तो यहाँ पर भी एक सीधी लाइन खींच देंगे और यहाँ पर हमें दो इंच पर निशान लगाना है और इस तरह से गोलाई कर देंगे। अब हम यहाँ पर plazo की लंबाई नापेंगे। तो लंबाई हम यहाँ पर छत्तीस इंच रखेंगे। तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे और डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे तो साढ़े सैंतीस इंच पर निशान लगा देंगे। और यहाँ पर हम मोहरी रखेंगे पंद्रह इंच, तो पंद्रह इंच पर निशान लगा देंगे। और यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन लेंगे और इस तरह से दोनों निशान को मिला देंगे। तो कुछ इस तरह से मैंने plazo का निशान लगाया है, इसी निशान से कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने कटिंग भी कर लिया है। यहाँ पर हमें आसन को सिल लेना है। तो आधा इंच का मार्जिन छोड़ के हम यहाँ पर आसन को सिलेंगे। और दोस्तों प्लीज़ इस video को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस video को ज़रूर लाइक कर देना। आप लोग video को एंड तक ज़रूर देखें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से plazo को बनाया है। यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है, इस तरह से कट लगा देंगे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें दाब सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने दाब सिलाई को भी लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और दूसरी तरफ भी आसन को सिल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी आसन को सिल लिया है। दोनों सिलाई को यहाँ पर मिलाकर रखेंगे।
और रखने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, पहले एक पौंचे में सिलाई लगाएंगे, बाद में दूसरे पौंचे में भी सिलाई को लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने जो आधा इंच का मार्जिन लिया है वहीं पर हमें सिलाई लगानी है। तो एक पौंचे में मैंने सिलाई को लगा दिया है। इसी तरीके से दूसरे पौंचे पर भी हमें सिलाई को लगा देना है। तो यहाँ पर मैंने दूसरे पौंचे पर भी सिलाई लगा दी है। इसमें हमें डबल सिलाई लगानी है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो जो हमने डेढ़ इंच का मार्जिन लिया था उतना हमें फोल्ड करना है और फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। एक पोंचा हमारा बनकर तैयार हो गया है। और इसी तरीके से मैंने दूसरे पोंचे पर भी फोल्ड करके सिलाई को लगाया है। अब हम इसमें इलास्टिक से लेंगे। तो पहले हम इसमें क्या करेंगे, एक बार फोल्ड करके पूरी गोलाई में सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पूरे गोलाई में सिलाई को लगा दिया है और यहाँ पर मैंने एक इलास्टिक ली है। तो पहले हम यहाँ पर इसकी चौड़ाई नाप लेते हैं। तो चौड़ाई हमारी छब्बीस इंच है और कमर की चौड़ाई हमारी बत्तीस इंच है। तो छः इंच हमने इलास्टिक को कम लिया है। इसको यहाँ से फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, प्लाजो को लेंगे और यहाँ पर मैंने इलास्टिक को लिया है। तो कपड़े को हम यहाँ पर ऊपर की तरफ फोल्ड करेंगे जितना हमने मार्जिन लिया है और फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से हमें पूरी गोलाई में इलास्टिक को सिल लेना है। तो यहाँ पर मैंने इलास्टिक को सिल लिया है। इसको यहाँ से बराबर करेंगे और उसके बाद में हमें यहाँ पर इस तरह से खींच के बीच में भी एक सिलाई लगा देनी है।
तो हमने यहाँ पर बीच में भी सिलाई लगा दी है और इस तरह से हमारा जो plazo है वो बनकर तैयार हो गया है। देखिए आप लोग देख सकते हैं, इसमें हमने अभी प्रेस नहीं लगाई है। और इसी के साथ में मैंने नायरा कट style कुर्ती भी बनाई है। तो इसको किस तरह से बनाया है तो इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.